हेलो एवरीवन, आज हम एक ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये CSIR-NET और JRF के एग्ज़ाम में 2023 जून में आया था बेसिकली, और बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कंटिन्यूटी और यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी से रिलेटेड। क्वेश्चन ये है कि, uh, which of the following function is uniformly continuous on the interval 0 to 1। Okay, uh, open interval यहाँ पर गिवन है, तो हमें एक बेसिक कंडीशन ये पता है कि कोई फंक्शन अगर यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस है, फर्स्ट तो ये है कि वो कंटिन्यूअस होना चाहिए, ठीक है, अपने गिवन डोमेन में कंटिन्यूअस होना चाहिए, और अगर वो ए-, जो भी हमारा एक इंटरवल गिवन है उसके एंड पॉइंट्स के ऊपर भी कंटिन्यूअस है, या आप कह सकते हैं अगर, अ, अगर एंड पॉइंट्स के ऊपर लिमिट एग्जिस्ट करती है तो वो फंक्शन हमारा यूनिफॉर्म कंटिन्यूअस हो जाता है। फिर तो आप ये देखें कि जैसे, अ, फर्स्ट ऑप्शन में f x equal to sine one upon x given है, तो obviously sine one upon x को कोई प्रॉब्लम नहीं है ओपन इंटरवल 0 टू 1 में, ठीक है। 0 1 के ओपन इंटरवल में, मतलब एक्सक्लूडिंग 0 एंड 1, यहाँ पर इसको कोई प्रॉब्लम नहीं, इवन 1 पे भी इस पर कोई प्रॉब्लम नहीं है इसे। तो एफ एक्स जो है ये कंटिन्यूस फंक्शन है ओपन इंटरवल 0 1 के अंदर। इसी तरह से अगर हम इस बी ऑप्शन की बात करें तो ये हमारा बेसिकली बी ऑप्शन है, ये, अ, बी ऑप्शन है कि f x equal to minus के एक्स स्क्वायर, ये भी फंक्शन कंटिन्यूस है ओपन इंटरवल 0 1 में। सिमिलरली सी ऑप्शन देखेंगे हम तो ये भी कंटिन्यूस है। ओके, डी ऑप्शन देखेंगे ये भी कंटिन्यूस है, मतलब कि अगर ओपन इंटरवल में कोई भी नंबर पुट करो यहाँ इसके रिलेटेड एक फंक्शन की वैल्यू आ जाएगी ओपन इंटरवल 0 1 में, लेकिन आप 0 को इंक्लूड नहीं करेंगे यहाँ पर। अब यूनिफॉर्म कंटिन्यूस होने के लिए हम क्या करते हैं, हम ये चेक करते हैं कि जो एंड पॉइंट्स हैं उनके ऊपर लिमिट एग्जिस्ट करती है या नहीं करती। तो आप देखो, अगर मैं, अ, फर्स्ट वाले को, पहले ऑप्शन को देखता हूँ, अगर सबसे पहले मैं ज़ीरो पे लिमिट फाइंड आउट करता हूँ, limit x tending to zero, limit x tending to zero और साइन वन अपॉन एक्स, ज़ीरो की जब एक्स जब ज़ीरो तरफ को टेंड कर रहा है sine one upon x oscillate करने लगेगा अब वाई एक्स के ऊपर, तो ये तो एग्जिस्ट नहीं करेगी limit, not exist. Okay, B option को देखें आप, limit x tending to zero e to the power minus के वन अपॉन एक्स स्क्वायर। अगर आप ध्यान से देखें, अगर x equal to zero, x tending to zero हो रहा है तो ये कहाँ जाएगा, e to the power minus infinity पे जाएगा, लेकिन माइनस है तो वन अपॉन कर देंगे हम, तो ये किधर चला जाएगा, ज़ीरो की तरफ कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, कैसे, मतलब ये हो जाएगा one upon e to the power infinity, टेंडिंग टू ज़ीरो. तो इसका मतलब बी ऑप्शन में हमारे पास ज़ीरो के आ, हमारी लिमिट एग्जिस्ट कर रही है ज़ीरो पर ओके और वन पे तो ऑब्वियस कर रही है वन पे तो कोई ना कोई नंबर आ ही जाएगा अगर वन की तरफ टेंड करेंगे ज़ीरो पे प्रॉब्लम थी। सी ऑप्शन में देखें, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है एक्सटेंडिंग टू ज़ीरो पे तो वन हो जाएगा, लेकिन ये देखो, ये प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा एक्सटेंडिंग टू ज़ीरो पर, ठीक है? तो ये भी इसकी भी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। Similarly fourth option cos pi तो कोई एक नंबर है, उससे तो कोई हमें इतना ज़्यादा वर्क नहीं करना, वो कॉस पाई कोई एक नंबर है, कोई एक रियल नंबर आ जाएगा, और cos one upon pi upon x जब एक्स टेंडिंग टू ज़ीरो करेंगे डी ऑप्शन में तो वहाँ पे फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, मतलब वो एग्जिस्ट नहीं करेगी लिमिट। तो ना ऑप्शन ए की लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, ना सी की एग्जिस्ट कर रही है, ना डी की एग्जिस्ट कर रही है। तो इसका मतलब ज़ीरो के ऊपर जो हमारा बी ऑप्शन है f x equal to e to the power minus k one upon x square, ये ही यूनिफॉर्म कंटिन्यूस है। बाकी सारे कंटिन्यूस है लेकिन यूनिफॉर्मली कंटिन्यूस नहीं है। यूनिफॉर्मली कंटिन्यूस हमारा सिर्फ बी ऑप्शन है। ओके, सो आई होप ये क्लियर हो गया होगा आपको। बहुत सिंपल क्वेश्चन था, कुछ नहीं करना, जस्ट देखेंगे कंटिन्यूस है, कंटिन्यूस होने के बाद हम ये देखेंगे कि एंड पॉइंट्स के ऊपर लिमिट एग्जिस्ट कर रही है या नहीं कर रही है। अगर लिमिट एग्जिस्ट कर रही है जिन जिन फंक्शन के लिए, वो सारे यूनिफॉर्मली कंटिन्यूस हो जाएंगे। आई होप ये क्लियर हो गया होगा आपको। फिर भी कोई डाउट है तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you so much guys.